क्या आप एक ऐसे सेहर के वारे में जानना चाते हो जो आज भी वेग्यानिकों के लिए एक अनसुल जी फैली बना हुआ है एक सेहर जो कि कवी दुन्या का सबसे सम्रद्ध और सकतिसाली राज जू हुआ करता था लेकिन एक दिन और रात के वीते समुद्र की गैरायों में समा गया इस सेहर का नाम है अट्लांटिस मैं वात कर रहा हूँ उस सेहर के जिसके वारे मैं पहली वार करीब 300 साल पहले महानी यूनानी दारशनी की पलेटों ने जिकर किया था पिलेटो की कानियों में अटलांटिस का वर्णन बिक्सित और विसाल सेर के रूप में मिलता है इस सेर की कुछ सूरती और विसालता के गिस्ते आज भी सुनने को मिलते हैं अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले पिलेटों ने अपनी रचनाय टाइमियस और क्रिटियस में अटलांटिस का जिगर किया है उन्होंने बताया कि यह सहर अटलांटिक महासागर में एक विसाल दिव पर बसा हुआ था इन्होंने यह भी बताया कि यह अटलांटिस लेविया और एसिया से भी बढ़ा था यहां की निवासी उन्ने तकनी करा और सलस्कृती में मायर थे लेकिन अचाना कि एक दिन यह अदबुत सहर समुद्र में समालया कहा जाता है कि अट्लांटिस का पतन एक वीशन प्रगातिक आपदा की करण हुआ यह सहर एक ही रात में समुद्र की गहराईयों में फिलीन हुगया और इसके साथ इसके सारे रैस वी डूब गए आज भी यह एक सवाल भना हुआ है कि क्या वास्त में अट्लांटिस जैसा कोई सहर था या केवल यह एक काल्फनिक कथा है इत्यासकार और व्यग्यानिक सदियों से अट्लांटिस की खोज में लगी हुए है कई प्रियासों और सोदों के बाब जूद अभी तक इसके अस्तित्व के कोई डोस प्रमान नहीं मिले कुछ लोग तो इसे केवल एक मितख मानते हैं जबकि कुछ मानते हैं कि अट्लांटिस की कानियों में सच्चाई की कुछ जलक हो सकती है समुद्र की तेल में की गई कोजों से कई प्रातत्व अफसिस मिले हैं लेकिन अट्लांटिस के परमान की पुष्टी करने वारा कुछ भी नहीं मिला वेगनिक भी आद्मिक तक्निकों और साथनों का उप्योग करके समुद्र की घेरायों में चुपे रैसों का और जागर करने की कोशिस कर रहे हैं लेकिन सवाल अभी वी वरकरार है क्या कर भी अट्लांटिस का अस्तित्व था पिलेटो की कानियों में यह वी उलिक मिलता है कि अट्लांटिस अपने समय का सबसे कुसवाल सहर था यहां की लोग बहुत ही बुद्धिमान और उन्नत थे उनकी संस्कृती और सब्विता का इस्तर बहुत ही उचा था लेकिन उनकी खुदगर जी और लालच ने इस महान सहर को विनास की ओर धखेल दिया कलपना कीजिए उस सहर के वारे में जिसके भवन सौने और चांदी से सजे थे जहां की गलिया मुतियों और जबारास से चमकती थी अट्लांटिस का वहवव इतना अध्योतिय था कि उसके तुलना किसी भी आने सब्विता से नहीं खीचा सकती लेकिन प्रकति के सामने किसी की भी नहीं चलती कहते हैं कि अट्लांटिस का पतर एक विनासकारी भूकंप और ज्वाला मुकी की विस्वोट के कारण हुआ ये आपदा इतनी वायानक थी कि पूरा सहर एकी रात में समधर में समा गया वेग्यानिक और इत्यासकार अट्लांटिस के परमाण और अस्तिस को ढूणने का निरंतर प्रियास कर रहे हैं लेकिन अभी तक अट्लांटिस के वले की रहसी में इकताव वना हुआ है थैंक यू फूर वाचिंग माई वीडियो वीडियो कैसी लगी कमेंट करें अगर आपको वीडियो अची लगी तो आपने फ्रेंज को सेर जरू करें